ओम शांति। हम सभी परम शिक्षक शिव बाबा के रूहानी स्टूडेंट हैं, जो आते हैं शिक्षार्थ और जाते हैं सेवार्थ। और ये सेवा भी कोई कुछ लिमिटेड लोगों की सेवा नहीं है, ये सेवा विश्व की सेवा है। और विश्व सेवाधारी बनने के लिए बाबा हम बच्चों को विशेष ट्रेनिंग देते हैं। सेवा की विधि क्या है, सेवा की सिद्धि क्या है, सेवा की परहेज क्या है, सेवाधारी आत्माओं के लक्षण क्या हैं, विश्व सेवा वास्तव में है क्या और सर्वश्रेष्ठ सेवा की परिभाषा क्या है। इन सब बातों को जब हम समझ जाते हैं तो सेवा केवल स्थूल नहीं रह जाती, उसके मायने अति सूक्ष्म और इसके रिजल्ट अति गोपनीय हो जाते हैं। तो आज की मुरली हमें सेवा के विभिन्न मायनों को यथार्थ रीति समझा रही है। सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। आज है 19 तारीख, 19 जून 2024। बाबा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, सबसे मूल सेवा है बाप की याद में रहना और दूसरों को याद दिलाना। यह है मूल सेवा। तुम किसी को भी बाप का परिचय दे उनका कल्याण कर सकते हो न। किसी को अपने बिछड़े हुए पिता से मिला देना, इससे बड़ा पुण्य नहीं होता। तो आत्माओं को उसके परम पिता परमात्मा से मिला देना सबसे श्रेष्ठ सेवा है। प्रश्न है, कौन सी एक छोटी सी आदत भी बहुत बड़ी अवज्ञा करा देती है, उससे बचने की युक्ति क्या है? बहुत सारी आदतें जन्म जन्मांतर की प्रत्येक मनुष्य आत्मा में आ गई हैं। कई बार हम उन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं, परंतु बाबा बहुत महीनता से हम पर नज़र रखते हैं और हमारा ध्यान खिंचवाते हैं। उत्तर है, अगर किसी में कुछ छिपाने की व चोरी करने की आदत है तो भी बहुत बड़ी अवज्ञा हो जाती है। कहा जाता है, कख का चोर सो लख का चोर। लोभ के वश भूख लगी तो छिपाकर बिना पूछे खा लेना, चोरी कर लेना, यह बहुत खराब आदत है। इस आदत से बचने के लिए ब्रह्मा बाप समान ट्रस्टी बनो। मेरा कुछ नहीं है, किसका है? बाबा का है। जो भी ऐसी आदतें हैं वह बाप को सच सच सुना दो। बस बिल्कुल सच्चे दिल से, साफ मन से बाबा को सुना दो। बाबा अपने आप ये आदतें छुड़ा देगा। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। तो सभी रूहें बैठी हैं ना, तभी समझ में आएगा। बच्चे जानते हैं हम बेहद के बाप के सामने बैठे हैं, हम ईश्वरीय परिवार के हैं, ईश्वर निराकार है, ये भी जानते हैं। तुम आत्म अभिमानी होकर बैठे हो, सब बैठे हैं बिल्कुल सोल कॉन्शियस होकर। अब इसमें कोई साइंस, घमंड व हठयोग आदि करने की बात नहीं है। यह है बुद्धि का काम। ये कोई साइंस नहीं है, ये तो बुद्धि का काम है। क्या समझ के बैठी हूँ? ये देह समझ के बैठी हूँ या अपने सत्य स्वरूप में स्थित होकर बैठी हूँ? तो ये बुद्धि का काम है। इस शरीर का कुछ भी काम नहीं। हठ योग में शरीर का काम रहता है। अभी यहाँ पर कुछ हठ योग करा रहे हो तो शरीर की मुद्राओं पर ध्यान होगा, है ना, पोजीशन पर ध्यान होगा। यहाँ हठ योग नहीं है, बुद्धि की बात है सारी। दिखाई नहीं देती पर खुद को अनुभव हो जाती है। यहाँ बच्चे समझ बाप के सामने हम बैठे हैं, परमपिता परमात्मा के सामने हम बच्चे होकर बैठे हैं। जानते हैं कि बाप हमको पढ़ा रहे हैं। एक तो कहते हैं अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, तो मीठे बच्चों तुम्हारे सब पाप कट जाएंगे। कि ये मुख्य पॉइंट है जो रोज की मुरली में आती है, तो ये पक्की है।
और चक्र को फिराओ। सेकंड पॉइंट जो बाबा बार बार रिपीट करते हैं वो क्या? चक्र फिराओ, स्वदर्शन चक्रधारी बनो। औरों की सर्विस कर आप समान बनाओ। बाप एक एक को बैठ देखते हैं कि यह क्या सर्विस कर रहे हैं। स्थूल सेवा करते हैं, सूक्ष्म सेवा करते हैं या मूल सेवा करते हैं। ध्यान से समझेंगे तीनों में अंतर। स्थूल सेवा करते हैं, सूक्ष्म सेवा करते हैं या मूल सेवा करते हैं। एक एक को बाप देखते हैं, यह सबको बाप का परिचय देते हैं। पूछ देखते हैं बाबा, सबको बाबा का परिचय देते हैं। मूल बात है यह, हर एक बच्चे को बाप का परिचय देते हैं, औरों को समझाते हैं कि बाप कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे जन्म जन्मांतर के पाप मिट जाएं। देखते हैं बाबा, हम ऐसे समझाते हैं। कहाँ तक इस सर्विस में रहते हैं, अपने से भेंट करते हैं। सबसे जास्ती सर्विस कौन करते हैं? क्यों नहीं मैं इनसे भी जास्ती सर्विस करूं? इनसे भी जास्ती याद की यात्रा में दौड़ी पहन सकते हैं व नहीं? ब्रह्मा बाबा से ज़्यादा पहन सकते हैं। हर एक को बाबा देखता है। बाबा हर एक से समाचार पूछते हैं, क्या क्या सेवा करते हैं। हम्म, तो बाबा पूछ रहे हैं क्या सेवा करते हैं, तो अपने अंदर झांकना है हम क्या करते हैं। कोई को बाप का परिचय दे उनका कल्याण करते हैं, टाइम वेस्ट तो नहीं करते हैं। मूल बात है ही यह, इम्पॉर्टेंट बात है प्रत्येक मनुष्य आत्मा को उनके परम पिता परमात्मा से मिलाना, उनका परिचय देना। इस समय सब ऑर्फन हैं, बेहद के बाप को कोई भी नहीं जानते। बाप से वर्षा तो ज़रूर मिलता है। तुम बच्चों को मुक्ति, जीवन मुक्ति धाम दोनों बुद्धि में है। तो पहले है बाबा और फिर है वर्षा। कौन सा वर्षा? एक है मुक्ति धाम, दूसरा जीवन मुक्ति धाम। बच्चों को यह भी समझना है कि हम अब पढ़ रहे हैं, फिर स्वर्ग में आकर जीवन मुक्ति का राज्य भाग्य लेंगे। बाकी ढेर आत्माएं जो भी दूसरे धर्म वाली हैं वह तो कोई भी नहीं रहेंगी।
सिर्फ हम ही भारत में रहेंगे, है ना। याद आता है वो दुनिया जब केवल हम ही थे भारत में और कोई नहीं था। बाप बच्चों को बैठ सिखलाते हैं बुद्धि में क्या क्या रहना चाहिए। बाबा रहना चाहिए, चक्र रहना चाहिए, मुक्तिधाम रहना चाहिए, जीवन मुक्तिधाम रहना चाहिए। तो ये बुद्धि में रहना चाहिए। यहाँ तुम संगम युग पर बैठे हो तो खान पान भी शुद्ध पवित्र जरूर चाहिए। जानते हो हम भविष्य में सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी बनते हैं। यह महिमा शरीरधारी आत्माओं की है। सिर्फ आत्मा की महिमा तो नहीं है, है ना, जीवात्मा की है ना। हर एक आत्मा का पार्ट अपना अपना है जो यहाँ आकर बजाती है। तुम्हारी बुद्धि में एम ऑब्जेक्ट है, हमको इन जैसा बनना है। किन जैसा बनना है? लक्ष्मी नारायण जैसा बनना है। बाप का फरमान है बच्चे पवित्र बनो। पूछेंगे कैसे पवित्र रहें? दुनिया सारी अपवित्र है, बाबा श्रीमत देते हैं पवित्र बनो, तो पूछते हैं कैसे पवित्र रहें? क्योंकि माया के तूफान बहुत आते हैं। बुद्धि कहाँ कहाँ चली जाती है, बियॉन्ड टाइम, बियॉन्ड स्पेस, समय और स्थान से पार चली जाती है, पता नहीं क्या क्या सोचने लग जाती है। उनको कैसे छोड़ें? ये जो आदत पड़ गई है बुद्धि को घूमने की, इधर उधर भटकने की, इनको कैसे छोड़ें? बच्चों की बुद्धि तो चलती है ना, और कोई की बुद्धि नहीं चलती। बाप, टीचर, गुरु भी तुमको मिला है, यह भी तुम जानते हो ऊंच ते ऊंच भगवान है। वह बाप, टीचर, ज्ञान का सागर भी है। बाप आए हैं हम आत्माओं को साथ ले जाने लिए। सतयुग में बहुत थोड़े देवी देवता रहते हैं। यह बातें तुम्हारे सिवाय और कोई की बुद्धि में नहीं होंगी। तुम्हारी बुद्धि में है कि विनाश के बाद हम ही थोड़े होंगे, और किसी की बुद्धि में ये बातें हो सकती हैं? नहीं, सोच भी नहीं सकते।
और इतने सब धर्म खंड आदि नहीं होंगे। हम ही विश्व के मालिक होंगे। हमारा ही एक राज्य होगा, बहुत सुख का राज्य होगा। बाकी उसमें वैरायटी पद वाले होंगे। हमारा क्या पद होगा? हम्म, ये सब बातें पता है, लेकिन हमारा क्या पद होगा? हम कितनी रूहानी सेवा करते हैं, हम्म, तो पद किसके आधार पर मिलेगा? कितनी सेवा करते हैं। बाप भी पूछते हैं, ऐसे नहीं बाबा अंतर्यामी है, बाबा को सब पता है, ऐसे नहीं। बच्चे हर एक खुद समझ सकते हैं हम क्या कर रहे हैं। ज़रूर समझते होंगे, पहले नंबर में सेवा तो यह दादा ही कर रहे हैं, ब्रह्मा बाबा श्रीमत पर। घड़ी घड़ी बाप समझाते हैं, मीठे मीठे बच्चे अपने को आत्मा समझो, देह अभिमान छोड़ो। आत्मा कितना समय समझते हैं, चेक करो सारे दिन में सोल कॉन्शियस होकर कितना कर्म करते हैं, और अगर वो थोड़ा करते हैं तो बाकी समय यानी बॉडी कॉन्शियसनेस में रहते हैं। तो बाबा वही कह रहे, आत्मा कितना समय समझते हैं, यह पक्का करना है हम आत्मा है, बाप को याद करना है, इनसे ही बेड़ा पार होता है। ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। अपने को आत्मिक स्थिति में स्थित करो और बाबा जो है जैसा है यथार्थ रीति उसे याद करो। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। तो बाबा कहते हैं ये पक्का करना है हम आत्मा है, बाप को याद करना है, इनसे ही बेड़ा पार होता है। याद करते करते पुरानी दुनिया से नई दुनिया में चले जाएंगे। अभी बाकी थोड़ा समय है, फिर हम अपने सुख धाम में चले जाएंगे। मुख्य रूहानी सेवा है सबको बाप का परिचय देना। यह है सबसे सहज बात है, इजी, पर सोल कॉन्शियस होना पड़ता है। स्थूल सर्विस करने में, भोजन बनाने में, भोजन खाने में भी मेहनत लगती है। हम्म? भोजन बनाने में तो मेहनत लगती है, खाने में भी मेहनत लगती है। इसमें तो मेहनत की कोई बात नहीं, इतनी भी मेहनत नहीं है।
इजी है, ना हाथ हिलाना है ना पैर हिलाना है, बुद्धि का काम है सारा। सिर्फ अपने को आत्मा समझना है, समझ की बात है सारी। आत्मा अविनाशी, शरीर विनाशी है। ये दोनों चीज़ें डिफरेंट, अलग-अलग हैं। आत्मा ही सारा पार्ट बजाती है। यह शिक्षा बाप एक ही बार आकर देते हैं, जबकि विनाश का समय होता है। बस अभी देते हैं ये ज्ञान बाबा, वो भी इसलिए क्योंकि विनाश का समय आ गया है। नई दुनिया है ही देवी देवताओं की, उसमें ज़रूर आना है, जाना है ना उस दुनिया के अंदर, तो उसमें ज़रूर जाना है। बाकी सारी दुनिया को शांति धाम जाना है। यह पुरानी दुनिया रहेगी नहीं। तुम नई दुनिया में होंगे तो पुरानी दुनिया की याद होगी। हम्म, वहाँ याद आएगा पिछले जन्म में हम क्या थे? कुछ भी नहीं। तुम स्वर्ग में ही होंगे, राज्य करते होंगे। यह बुद्धि में रहने से खुशी होती है। हम्म, स्वर्ग के हम विश्व के महाराजा महारानी थे, कितनी खुशी होती है। हम देवी देवताएं थे, नहीं, कितनी वंडरफुल बात है। स्वर्ग को अनेक नाम दिए जाते हैं, नर्क को भी अनेक नाम दिए हुए हैं, बहुत सारे नाम हैं। पाप आत्माओं की दुनिया हेल, दुखधाम, यह पुण्य आत्माओं की दुनिया स्वर्ग, फिर स्वर्ग सुखधाम। कंट्रास्ट है ना दोनों दुनियाओं का। अभी तुम बच्चे जानते हो बेहद का बाप एक ही है, हम उनके सिकी लदे बच्चे हैं, सिक सिक के मिले हैं। तो ऐसे बाप से लव भी बहुत होना चाहिए न। कब से हम बाबा से बिछुड़े थे, अब आकर मिले हैं, कितना प्यार होना चाहिए बाबा से। बाप का भी बहुत लव है बच्चों में, जो बहुत सेवा करते हैं, कांटों को फूल बनाते हैं। मनुष्य से देवता बनना है ना। बाप खुद नहीं बनते हैं, हमको बनाने आए हैं। वो तो है ही एवर प्योर, हमें बनाना है बाबा ने। तो अंदर में बहुत खुशी होनी चाहिए। स्वर्ग में हम कौन सा पद पाएंगे, कौन सा पद पाएंगे?
हम क्या सेवा करते हैं? घर में नौकर चाकर हैं, उनको भी पहचान देनी चाहिए। जो खुद कनेक्शन में आते हैं उनको शिक्षा देनी चाहिए। तो बाबा कहते हैं सबकी सेवा करनी है ना, अबलाओं की, गरीबों की, भीलनियों की। गरीब तो बहुत है, सबकी सेवा करनी है। वह सुधर जाएंगे, कोई पाप आदि नहीं करेंगे। जो गरीब है ना वो सुधर जाएंगे, पाप नहीं करेंगे। नहीं तो पाप कर्म करते रहेंगे, जाने अनजाने ही सही करते रहेंगे जब तक समझ नहीं मिलती। देखते हैं वो झूठ चोरी भी कितनी है, दुनिया में भी है, तो देखते हो झूठ चोरी भी कितनी है। नौकर लोग भी चोरी कर लेते हैं, नहीं तो घर में बच्चे हैं, ताला क्यों लगाएं, है ना? ताला लगाने की ज़रूरत पड़ती है ना, क्यों? चोरी का डर रहता है। परंतु आजकल के बच्चे भी चोर बन पड़ते हैं। कलयुग है ना, कुछ ना कुछ छिपा कर उठा लेते हैं। बाबा दुनिया में आते तो एक ही बार है, परंतु सब कुछ जानते हैं न, चारों युगों की एक एक बात यथार्थ से जानते हैं। किसको भूख लगती है तो लालच के कारण खा लेते हैं। लोभ वाला जरूर कुछ चोरी कर खाता होगा। यह तो शिव बाबा का भंडारा है, दुनियावी बात भी नहीं है। यहाँ तो शिव बाबा का भंडारा है, इसमें तो पाई की भी चोरी नहीं करनी चाहिए। ब्रह्मा तो ट्रस्टी है, बेहद का बाप भगवान तुम्हारे पास आया है। भगवान के घर में कभी कोई चोरी करता होगा? करते हैं, मंदिरों में भी हो जाती है, स्वप्न में भी नहीं, गलती से भी नहीं, बुद्धि भी ना जाए गलती से भी। तुम जानते हो ऊंच ते ऊंच है शिव भगवान, उनके हम बच्चे हैं, तो हमको दैवी कर्म करने चाहिए। तुम चोरी करने वालों को भी जेल में जाकर ज्ञान देते हो, देते हैं ना? ना हमारी बहनें बहुत सारी जाती हैं जेल के अंदर, कैदियों को भी ज्ञान देती हैं।
यहाँ क्या चोरी करेंगे? कभी हम्म, आम उठाया, कोई चीज उठाकर खाई, यह भी चोरी है ना। ये मत सोचो कि ये चोरी नहीं है, ये भी चोरी है। कोई भी चीज बिगर पूछे उठानी नहीं चाहिए, हाथ भी नहीं लगाना चाहिए। उठाने की तो बात ही दूर है, हाथ भी नहीं लगानी चाहिए। शिव बाबा हमारा बाप है, वह सुनते हैं, देखते हैं, पूछते हैं, बच्चों में कोई अवगुण तो नहीं है। हम्म? अगर कोई अवगुण है तो सुना दो। अगर कोई अवगुण है ना, बाबा को सुना दो, दान में दे दो। दे दान तो छूटे ग्रहण, बाबा को दे दो। दान में देकर फिर कोई अवज्ञा करेंगे हम्म तो बहुत सजाएं खाएंगे। एक बार बाबा को दे दी, फिर उसके बाद गलती करते हैं ना, तो सजा मिलती है। चोरी की आदत बहुत बुरी होती है। समझो कोई साइकिल उठाते हैं, पकड़े जाते हैं। कोई दुकान में गए, बिस्कुट का डिब्बा छिपा लिया, या कोई छोटी-छोटी चीजें छिपा लेते हैं, दुकान वाले बड़ी संभाल रखते हैं। तो यह भी बहुत बड़ी गवर्नमेंट है। आजकल तो सब जगह कैमरे लग गए हैं, तो इसीलिए खबरदारी और ही ज़्यादा बढ़ गई है, दुकानों में भी और बाबा के यज्ञ में भी, कि वैरायटी आत्माएं आती हैं तो ज्ञान नहीं होता। इसलिए बाबा आज बिल्कुल ओपनली सबको बोल रहे हैं, ये ध्यान रखना है, बैठे बैठे है ना, अपने ऊपर बोझा नहीं चढ़ाना है, सजाओं का भागी नहीं बनना है। तो यह भी बहुत बड़ी गवर्नमेंट है, पांडव गवर्नमेंट अपना दैवी राज्य स्थापन कर रही है। बाप कहते हैं मैं तो राज्य नहीं करता, तुम पांडव ही राज्य करते हो। उन्होंने फिर पांडव पति श्री कृष्ण को कह दिया है। पांडव पिता कौन है? हम्म, पांडवों का पिता कौन है? पांडव पति श्री कृष्ण है। तो तुम जानते हो सामने बैठे हैं, हमारी नज़रों के सामने, हमारी नज़रों में समाये हुए हमारे बाबा बैठे हैं, वो पांडव पिता हैं।
हर एक अंदर में समझ सकते हैं हम बाबा की क्या सेवा करते हैं। हमसे बेहतर कोई नहीं जानता कि हम क्या सेवा करते हैं। बाबा हमको विश्व की बादशाही दे खुद वानप्रस्थ में चले जाते हैं। कितनी निष्काम सेवा करते हैं। हम विश्व के महाराजन बन जाते हैं, महारानी बन जाते हैं और हमारा बाबा जिसने हमें ऐसा बनाया वो खुद वाणी से परे परम धाम में, शांति धाम में जाकर बैठ जाते हैं। तो कितनी निष्काम सेवा करते हैं। सब सुखी और शांत हो जाते हैं। वह तो सिर्फ कहते हैं विश्व में शांति हो। दुनिया वाले बस कहते हैं विश्व में शांति हो। शांति की प्राइज देते रहते हैं, पीस प्राइज देते हैं ना। यहाँ तुम बच्चे जानते हो, हमको तो बहुत भारी प्राइज मिलती है। जो अच्छी सर्विस करते हैं उनको बड़ी प्राइज मिलती है ना। प्राइज का आधार क्या है? सेवा। ऊंच ते ऊंच सेवा है बाप का परिचय देना। यह तो कोई भी कर सकते हैं। बच्चों को यह यानी देवता बनना है तो सेवा भी करनी चाहिए ना। इनको देखो, ब्रह्मा बाबा को देखते हैं, उनका जीवन, यह भी लौकिक परिवार वाला था ना। इनसे बाबा ने कराया, इनमें प्रवेश कर इनको भी कहते हैं शिव बाबा। ब्रह्मा बाबा में प्रवेश होकर ब्रह्मा बाबा को भी कहते हैं, तो तुमको भी कहते हैं कि यह करो। हमको कैसे कहेंगे? हाँ, हमारे में प्रवेश होकर कराते हैं। करन करावन हार है ना, करके दिखाते हैं। बैठे बैठे कहा यह छोड़ो, यह तो चीची दुनिया है, चलो वैकुंठ। अब वैकुंठ का मालिक बनना है। बस वैराग्य आ गया। ब्रह्मा बाबा अपनी बात बता रहे हैं। सब समझते थे इनको क्या हुआ है, है ना, इतना परिवर्तन हो गया, इतना अच्छा जबरदस्त फायदे वाला व्यापारी यह क्या करते हैं। पता थोड़ी था कि यह क्या जाकर करेंगे। छोड़ना कोई बड़ी बात थोड़ी है। बस सब कुछ त्याग दिया।
और सबको भी त्याग कराया। ऐसा वैराग्य। बच्ची को भी त्याग कराया। अब यह रूहानी सेवा करनी है, सबको पवित्र बनाना है। सब कहते थे हम ज्ञान अमृत पीने जाते थे, ऐसे बोलते हैं ना, यज्ञ की हिस्ट्री पढ़ो, सब क्या कहते थे, कहाँ जा रहे हो? ज्ञान अमृत पीने जा रहे हैं। तो सब कहते थे हम ज्ञान अमृत पीने जाते हैं, नाम माता का लेते थे, मातेश्वरी जगदम्बा का नाम लेते थे। ओम राधे के पास ज्ञान अमृत पीने जाते हैं। किसने यह युक्ति रची? देखो, युक्ति युक्त है ना बाबा, ताकि छुट्टी सहज मिल जाए। शिव बाबा ने इनमें प्रवेश कर कितनी अच्छी युक्ति रची। जो कोई आएगा ज्ञान अमृत पिएगा। यह भी गायन है, इस पर क्या गायन है? अमृत छोड़ विष काहे को खाए, है ना। जब ज्ञान अमृत मिल रहा है, पवित्र अमृत मिल रहा है, तो फिर विषय विकारों की दुनिया में वो विष क्यों खा रहे हैं, है ना। भगवान आया है हमें अमर बनाने, अमरपुरी का मालिक बनाने, तो फिर इस मृत्यु लोक की व्यर्थ व्यक्त बातों में क्यों उलझे हैं? विष छोड़ ज्ञान अमृत पीकर पावन देवता बनना है। जो शास्त्रों में गायन है, लक्ष्मी के सिर पर कलश रखा है ना, तो अमृत किसको मिला? देवताओं को मिला। शुरू में यह बात थी, कोई भी आता था तो उनको कहते थे पावन बनो, अमृत पीना है तो विष को छोड़ देना है, कंडीशन है। बहुत स्ट्रिक्टनेस थी पहले। पावन बैकुंठ का मालिक बनना है तो एक को ही याद करना है, तो जरूर झगड़ा चलेगा ना। हम्म, जब पवित्रता की बात होती तो हर जगह झगड़ा चलता ही है। शुरू की खिटपिट अभी तक चलती आई है, है ना। ये तो सदाकाल का एक ट्रेंड बन गया, क्योंकि पवित्रता अपवित्र दुनिया के अंदर लेकर आना कोई छोटी बात नहीं है। परंतु जब ईश्वरीय श्रीमत हो, ईश्वर की शक्ति हो, तो कुछ भी असंभव नहीं है।
तो अबलाओं पर कितने अत्याचार होते हैं। जितना तुम बहुत पक्के होते जाएंगे फिर समझेंगे पवित्रता तो अच्छी है। शुरू में तो एग्जाम्स आते हैं, पर पक्के हो जाएंगे ना, फिर वो भी समझेंगे कि हाँ प्योरिटी में पावर है, ये अच्छी है। उनके लिए ही पुकारते हैं, बाबा आकर हमको पावन बनाओ। खुद ही पुकारा ना हमने। पहले तुम्हारे भी कैरेक्टर क्या थे, पहले जब ज्ञान में नहीं थे, अभी क्या बन रहे हो। आगे तो देवताओं के आगे जाकर कहते थे हम पापी हैं, अब ऐसे नहीं कहेंगे, क्योंकि तुम जानते हो हम अभी यह बन रहे हैं, क्योंकि हमें पता चल गया है कि ये चित्र किसके हैं, हम यही बन रहे हैं, हम यही थे, पहले कहते थे। बच्चों को अपने से पूछना चाहिए हम कहाँ तक सेवा करते हैं। जैसे भंडारी है, तुम्हारे लिए कितनी सेवा करती है, कितना उनका पुण्य बनता है, बहुतों की सेवा करती है तो सबकी आशीर्वाद उन पर आती है। बहुत महिमा लिखते हैं, भंडारी की तो कमाल है, कितना प्रबंध रखती है। तो देखो दिल से सेवा जब करते हैं तो आशीर्वाद कितनी मिलती है। यह तो हुई स्थूल सर्विस, सूक्ष्म भी करनी चाहिए। तो आज बाबा ने बताया ना, स्थूल सर्विस, सूक्ष्म सर्विस, फिर मूल सर्विस भी है। बच्चे कहते हैं बाबा यह पांच भूत बड़े तीखे हैं जो याद में रहने नहीं देते हैं। बाबा कहते हैं बच्चे शिव बाबा को याद कर भोजन बनाओ। तरीका बता रहे हैं भूतों को भगाने का। एक शिव बाबा के सिवाय और कोई है नहीं, वही सहायता करते हैं। गायन भी है ना, शरण पड़ी मैं तेरे। सतयुग में थोड़े ऐसे कहेंगे, वहां कोई नहीं कहेगा शरण पड़ी मैं तेरे। अभी तुम शरण में आए हो। कोई को भूत लगते हैं तो बहुत पीड़ित करते हैं, जो दुनिया में ना कोई आत्मा किसी में प्रवेश हो जाती है, भूत प्रेत आ जाता है तो बहुत तंग करते हैं। वह अशुद्ध सोल आती है तुम्हारे को कितने भूत लगे हुए हैं, कितने सारे भूत हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, और भी बहुत सारे बाल बच्चे हैं। यह भूत तुम्हारे को बहुत पीड़ित करते हैं। वह अशुद्ध सोल तो कोई कोई को तंग करती है। तुमको पता है यह पांच भूत तो पच्चीस सौ वर्ष से चलते आ रहे हैं। तुम कितने तंग हो पड़े हो। हम्म, इन पांच भूतों ने कंगाल बना दिया है। अंदर से आत्मा खोखली हो गई है। देह अभिमान का भूत है नंबर वन। काम का भी बड़ा भूत है। उन्होंने तुमको कितना सताया है, यह भी बाप ने बतलाया है। कल्प कल्प तुमको यह भूत लगते हैं। यथा राजा रानी तथा प्रजा, सबको भूत लगा हुआ है। ये भूत प्रत्येक मनुष्य आत्मा में प्रविष्ट हो चुके हैं, तो इसे भूतों की दुनिया कहेंगे। हर आत्मा में पांचों भूत हैं। रावण राज्य माना आसुरी राज्य। सतयुग त्रेता में भूत होते नहीं। एक भूत भी कितना तंग कर देता है। किसी में क्रोध का भूत आ गया ना तो देखो खुद भी तंग होते हैं, दूसरे को भी तंग करते हैं। तो बाबा कहते हैं इनका किसको पता नहीं है। पांच विकारों रूपी रावण का भूत है जिससे बाप आकर छुड़ाते हैं। तुम्हारे में भी कोई कोई सेंसिबल हैं जिनकी बुद्धि में बैठता है। इस जन्म में तो ऐसा कोई काम नहीं करना है। चोरी की, देह अभिमान में आया तो रिजल्ट क्या होगी? क्या होगी? पद भ्रष्ट हो जाएगा। कुछ ना कुछ उठा लेते हैं। कहते हैं कख का चोर सो लख का चोर। चोरी तो चोरी है, सजा तो मिलेगी। यज्ञ में तो ऐसा काम कभी नहीं करना है। आदत पड़ जाती है तो फिर कभी छूटती नहीं है। कितना माथा मारते हैं।
अच्छा,
अच्छा मीठे मीठे सिक्के रूहानी बच्चों पे रूहानी बाप दादा का दिल जान सिको प्रेम से नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार याद प्यार और गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार पहला, स्थूल सेवा के साथ साथ सूक्ष्म और मूल सेवा भी करनी है। सबको बाप का परिचय देना, आत्माओं का कल्याण करना, याद की यात्रा में रहना, यह है सच्ची सेवा। इसी सेवा में बिजी रहना है, अपना समय वेस्ट नहीं करना है। दूसरा, सेंसिबल बन पांच विकारों रूपी भूतों पर विजय प्राप्त करनी है। चोरी व झूठ बोलने की आदत निकाल देनी है। दान में दी हुई चीज वापस नहीं लेनी है। वरदान है शरीर की व्याधियों के चिंतन से मुक्त, ज्ञान चिंतन व स्वचिंतन करने वाले शुभ चिंतक भवा। अपनी बॉडी की अलग-अलग बीमारियों का चिंतन नहीं करो, उसकी चिंता में मत टाइम वेस्ट करो। क्या करना है? स्वचिंतन, ज्ञान चिंतन, शुभ चिंतन करना है। तो एक है शरीर की व्याधि आना, व्याधि तो आती है। एक है शरीर की व्याधि आना, एक है व्याधि में हिल जाना। हम्म, आती तो सबके पास है, पर सब हिलते हैं नहीं। कुछ ज्यादा हिलते हैं, कुछ कम हिलते हैं, कुछ नहीं हिलते हैं। व्याधि आना ये तो भावी है, लेकिन श्रेष्ठ स्थिति का हिल जाना यह बंधन युक्त की निशानी है। जो शरीर की व्याधि के चिंतन से मुक्त रहे, स्वचिंतन, ज्ञान चिंतन करते हैं, वही शुभ चिंतक है। प्रकृति का चिंतन ज्यादा करने से चिंता का रूप हो जाता है। इस बंधन से मुक्त होना, इसको ही कर्मातीत स्थिति कहा जाता है। तो क्या करना है? बॉडी की चिंता नहीं करो, ज्ञान चिंतन करो, स्वचिंतन करो, तब जाकर धीरे-धीरे कर्मातीत स्थिति के समीप पहुंचेंगे।
स्लोगन है, स्नेह की शक्ति समस्या रूपी पहाड़ को पानी जैसा हल्का बना देती है। स्नेह की शक्ति समस्या रूपी पहाड़ को पानी जैसा हल्का बना देती है। तो क्या करना है? ईश्वरीय स्नेह में समाये रहो, फिर देखो समस्या कितनी सहज पार हो जाती है। तो आज विशेष सभी क्या करेंगे? कोई भी मिले, हम्म, आते जाते, है ना, रास्ते में कोई भी आपका जिससे सब्जी लेते हो, जिससे काम कराते हो, जिससे मिलते जुलते हो, उसे किसी न किसी तरीके से युक्ति युक्त होकर बाप का परिचय ज़रूर दो। तो ये सेवा ज़रूर करो, ये मूल सेवा है, है ना। सारी दुनिया में सभी लोग ऑर्फन हैं, सबको उनके बेहद के पिता का परिचय देकर अपना जन्म जन्मांतर का भाग्य बनाओ। तो चलते फिरते उठते बैठते जो कोई भी मिले, कुछ सूक्ष्म सेवा करो और कुछ स्थूल सेवा करो, वो तो करते ही हैं, परंतु साथ साथ सबको बाबा का परिचय ज़रूर दो। तो विश्व सेवाधारी बनकर बिल्कुल इस सेवा में लगे रहो। तो दो ही बातें हो जाएंगी, याद और सेवा, फिर माया नहीं आएगी। अच्छा, ओम शांति।
शिव पिता की याद दिलाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो। शिव पिता की याद दिलाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो। सर्वोच्च सेवा है यही, शिव संदेश सुनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो। शिव पिता की याद दिलाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो।
अपने को समझो आत्मा तुम, राजयोग की विधि यही है। अपने को समझो आत्मा तुम, राजयोग की विधि यही है। सर्व संबंध हो परम पिता से, सर्व संबंध हो परम पिता से, ज्ञान योग की सिद्धि ही यही है। राजयोगी बन करके तुम सबके पाप मिटाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो। शिव पिता की याद दिलाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो। राजयोग के ही बल से तुम्हें तत्वों को पावन बनाना है। राजयोग के ही बल से तुम्हें तत्वों को पावन बनाना है। ये धरती और ये आसमां, ये धरती और ये आसमां, दोनों को स्वर्णिम हमें बनाना है। राजयोगी बनकर जहाँ का हर अंधियारा मिटाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो। शिव पिता की याद दिलाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो।
कर्म योग की करामात से सबके ही कष्ट तुम मिटाओ। कर्म योग की करामात से सबके ही कष्ट तुम मिटाओ। जन्मों से प्यासी आत्मा, जन्मों से प्यासी आत्मा, अब उसकी प्यास तुम ही बुझाओ। बन जाओ तुम तपस्वी मूरत, जीवन दिव्य बनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो। शिव पिता की याद दिलाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो। सर्वोच्च सेवा है यही, शिव संदेश सुनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो, सबके भाग्य बनाते चलो।